दोस्तो स्वागताप का एक नई वीडियो में जब तक सुबह सुबह दूद वाली कड़क चाई ना मिल जाए तक तक दिन अधूरा लगता है अधरका स्वाद और सुगंध ही मन को स्कून दे देती है और जब सर्दियां तुरजाई में बैठकर इस चाई को पीने का मज़ा ही कुछ और होता है लेकिन दूद वाली चाई को लेकर अकसर यह बैस भी चुड़ी रहती है कि यह है दूद वाली चाई सेथ के लिए कितनी अच्छी है और कितनी नहीं तो चलिए आज जान ही लेते हैं दूद वाली चाई से सेथ को मिलने वाले फाइदे और नुकसान के बारे में तो दोस्तों मैं हूँ परदीब चैनल को कर लीजिए सबस्क्राइब तो चलिए जानते हैं दूद वाली चाई के फाइदे और साइड एफेक्ट के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे चाई के फाइदों के बारे में तो इस चाई को पीने पर शरीर को उर्जा मिलती है इसमें कोई दोराई नहीं है कि बहुत से लोगों की दिन की शरुवाद चाई से इसलिए होती है क्योंकि चाई पीने के बाद ही वे किसी काम को करने लाइप शरीर में अनरजी महसूस कर पाते है दूद वाली चाई सिर्दर्द दूर करने में अच्छा असर दिखाती है इसका एक कारण तो यही है कि इसमें अदरक होता है और अदरक दर्द को कम करने में असरदर साबित होता है स्ट्रेस को कम करने में भी दूद वाली चाई के फाइदे देखे गए है इस चलते कामकाजी में लोग खास तोर में आफिस में वक्त बेवक्त चाई की प्याली तराशते हैं अगर बात की जाए मूड की तो दूद वाली चाई को मूड फिल्टर भी कहा जाता है इससे मूड पहले से बैतर हो सकता है तो दोस्तों अब जानते हैं श्रील को जो होते हैं नुकसान दूद वाली चाई से श्रील को होने वाले नुकसानों की गिंती भी कम नहीं है सबसे ज़्यादा पी जाने वाली दूद की चाई नील से जुड़ी दिक्कतों का कारण बन सकती है चाई से हार्ट बर्म जा कहें सीने में जलन की दिक्कत हो सकती है इससे कई बर पेट फूलना और जी में चलाना भी महसूस होता है सुबह सुबह खाली पेट चाई पीना ऐसडीटी का कारण हो सकता है घर्बती महिला को अधिक चाय के सेवन से प्रहेश करने की सला दी जाती है चाय का ज्यादा सेवन शरीर में बाकी पोशक तत्वों को बादिद करता है शरीर को अन्य तत्वों को सोखने में मुश्किल होने लगती है दोस्तों यह थे दूद वाली चाय के कुछ नुकसान तो दोस्तों मैं आशा करती हूँ आपके लिए यह जानल करी उपयोगी होगी मिलते हैं किसी दिन नई वीडियो में थेंक्यो